मुझे आज बहुत दूख के साथ कहना है कि 2014 के बाद कोई साउसद पांच साल के लिए आए कुछ साउसदों को दस साल के लिए मौका मिला लेकिन बहुत से साउसद ऐसे थे जिन को अपने खेतर की बात करने का आऊसर नहीं मिला अपने विचारों से साउसद को समरिद्ध करने का आऊसर नहीं मिला क्योंकि कुछ दलों की नकारात्मक राजनीती ने देश के साउसद के महत्वपून समय को एक प्रकार से अपनी राजनीतिक विफलताओं को ढाकने के लिए दुर्प्योग किया हूँ मैं सभी दलों से आगरह पुर्वक कहता हूँ कि कम से कम जो पहली बार सदन में आए हैं ऐसे बहुत बड़ी संख्या में हमारे मानने साउसद है और सभी दल में हैं उनको आउसर दीजिए चर्चा में उनके विचारों को प्रगण करने का मोका दीजिए ज्यादा से ज्यादा लोगों को आगे आने का आउसर दीजिए और आपने देखा होगा कि पार्लामेंट के नए संसथ गठन होने के बाद जो पहला संत्र था 140 करोड देशवासियों ने बहुमत के साथ जिस सरकार को सेवा करने का हुकम किया है देशवासियों ने उसकी आवाज को कुछलने का और लोकत्रिक प्रयास हुआ दाई घंटे तक देश के प्रधान मंत्री का गला गोंटने का उनकी आवाज को रोकने का उनकी आवाज को दबाने का लोग तांत्रिक परमपराओं में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसका कोई पस्याताब तक नहीं है दिल में दर्द तक नहीं है मैं आज आगरपुर्व कहना चाहता हूँ देश वात्यों ने हमें यहाँ देश के लिए भेजा है दल के लिए नहीं भेजा है दल के लिए नहीं, ये सदन देश के लिए हैं, ये सदन सांसदों तक की सीमा तक नहीं हैं, एक सो चालीस करोड देश वासियों की एक विराज सीमा तक करके लिए हैं, मुझे अभिस्वात करता हूँ, कि हमारे सभी मानिय सांसद, पूरी तयारी के साथ, चर्चा को समर्द्द करेंगे, कितने ही विरुद्व विचार होंगे, विरुद्व विचार बुरे नहीं होते हैं, नकारात पर विचार बुरे होते हैं,